पानी पूरी खाना किसे पसंद नहीं है, पर घर में इतनी उलझने करके बाज़ार जैसा पानी नहीं बन पाता। तो चलिए आपकी सभी मुश्किलों को आसान करके बाज़ार से भी बढ़िया पानी पूरी के पानी प्रीमिक्स की रेसिपी आपके लिए लेकर आए हैं, वो भी बिल्कुल हाइजीन के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, Pranav's mom में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं पानी पूरी का प्रीमिक्स। तो इसके लिए हमने जो धनिया है वो ले लिया है। तो धनिया को अच्छे तरीके से तोड़कर अच्छे दो से तीन पानी में वॉश कर लेना है। उसी तरीके से पुदीना को भी अच्छे तरीके से धोकर दो से तीन पानी में वॉश कर लेना है और उसकी पत्तियों को भी हमने अलग कर लिया है। यहाँ पे डंठल का यूज़ हमें नहीं करना है। हरी मिर्च भी हमने ले ली है। हरी मिर्च आपको आपकी तीखा जितना पसंद हो उसके अकॉर्डिंग ले लीजिए, क्योंकि कुछ हरी मिर्च जो है तीखी होती है और कुछ जो है ज़्यादा तीखी नहीं होती, तो उसके अकॉर्डिंग आप हरी मिर्च ले लीजिए। तो सारे धनिया को मैंने एक थाली में निकाल दिया है और उसे हम सबसे पहले सुखा लेंगे। उसी तरह हम पुदीना को भी एक थाली में निकाल लेंगे और उसे भी हम सूखने के लिए रख देंगे। एक दिन में जो है पुदीना और धनिया और हरी मिर्च तीनों सूख कर तैयार हो जाएँगे और इस तरीके से हमें इन्हें ऊपर नीचे करते रहना है ताकि ये अच्छे से सूख कर तैयार हो। इन्हें हमें धूप में बिल्कुल भी नहीं सुखाना है। इन्हें सुखाने के लिए हमें घर में किसी भी जगह पर रख देना है जहाँ पर हवा आती जाती हो, या तो पंखे के नीचे रखकर भी आप इसे सुखा सकते हैं। वैसे भी अभी गर्मी का मौसम है तो ये आसानी से सूख जाते हैं। और हरी मिर्च को भी हम इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर रख देंगे ताकि ये भी अच्छे से सूख जाए। तो यहाँ पे हम कम तीखा खाते हैं, इसीलिए थोड़ी सी हरी मिर्च ही मैंने ली है। आप जितना तीखा पसंद करते हैं उतनी हरी मिर्च आप ले लीजिए। तो इस तरीके से सारी चीज़ों को हम सुखाकर तैयार करेंगे। और अब मेरा जो मसाला है वो तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पर जीरा, काली मिर्च और सौंफ और थोड़ा सा खड़ा धनिया जो है वो ले लिया है। खड़ा धनिया की क्वांटिटी हमें थोड़ी ज़्यादा रखनी है और यहाँ पर आप थोड़ी सी लौंग भी ऐड कर दीजिए। इन सभी को आपको अच्छे से एक से दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेना है। हल्का सा इसमें खुशबू आने लगेगी तब आप इसे गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है। तो इस तरीके से आप इसे सेक लीजिए और सेक कर इसे अच्छे से हमें ठंडा कर लेना है। तो ये हमारा जो मसाला है वो सिक चुका है और वो ठंडा हो चुका है। तो अब हम इस तरीके का एक खल्लड़ ले लेंगे और उस खल्लड़ में कूट कर मसाले को तैयार करेंगे। तो मसाले को अच्छे तरीके से आपको खल्लड़ में ही कूटना है। यदि आप चाहें तो इसे मिक्सर ग्राइंडर में भी कर सकते हैं, पर थोड़ा सा जो टेस्ट है उसका अंतर आ जाता है। इस तरीके से आप प्रीमिक्स बनाकर झटपट पानी पूरी का चटपटा पानी बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे जो सारी चीज़ें हैं वो सूख चुकी है। तो यहाँ पे हम सूखा धनिया, सूखा पुदीना और हरी मिर्च तीनों को मिक्सर ग्राइंडर जार में ऐड कर देते हैं।
इस तरीके से हम सारी चीज़ों को ऐड कर देंगे। उसके बाद मसाले में काला नमक डाल देंगे, सादा नमक डाल देंगे, सेंधा नमक भी डाल देंगे, शक्कर डाल देंगे, नींबू का फूल यानी कि टाटरी जो है साइट्रिक एसिड जिसे कहते हैं वो भी हम डाल देंगे, आमचूर पाउडर डाल देते हैं और यहाँ पर सो सोंठ भी हमने डाल दी है और हींग डाल दी है। यहाँ पर सारी चीज़ों को अच्छे से डाल देंगे और यहाँ पर थोड़ा सा फ्लेवर के लिए मैंने जलजीरा जो पैकेट वाला आता है ना वो आप डाल देंगे, ये ऑप्शनल है, इसे थोड़ा सा टेस्ट जो है इन्हेंस हो जाता है। और लाल मिर्च पाउडर भी आप यहाँ पर ऐड कर दीजिए। यदि आपको बिल्कुल हरा पानी चाहिए तो आप यहाँ पर हरा फूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पर इसे नहीं यूज़ करूँगी क्योंकि मैंने सभी इंग्रेडिएंट को जो है छाँव में सुखाया है तो उनका जो कलर है वो बिल्कुल भी नहीं गया है। तो नेचुरल तरीके से ही हमारा जो पानी है वो हरा बनकर तैयार हो जाता है। तो मैं यहाँ पे हरा कलर बिल्कुल भी यूज़ नहीं करूँगी। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मैंने पीस लिया है। आप भी इसे अच्छे से पीस लीजिए। अगर इसमें कुछ डंठलियाँ रहते हैं तो आप इसे निकाल कर अलग कर दीजिए, चाहें तो छान भी सकते हैं। अब हम यहाँ पर जो हमने मसाला कूट के रखा था उसे ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच मसाला ही डाल रही हूँ, बाकी का बचा हुआ मसाला मैं अलग से रख लूँगी, जब दोबारा कभी ज़रूरत होगी तो उसे यूज़ कर लूँगी मैं। तो इस तरीके से आप जो है पानी पूरी का पानी बनाइए तो बहुत ही बढ़िया पानी बनकर तैयार होता है। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। अब टेस्ट में जो है इस तरीके से आप पानी बनाते हैं तो बिल्कुल भी आपको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ता है। बस आप प्रीमिक्स को पानी में इस तरीके से घोलकर तैयार कर लीजिए। देखिए, आप जितना पानी आपको बनाना है उतना पानी ले लीजिए और एक चम्मच भरकर प्रीमिक्स उसमें डाल दीजिए और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए। लीजिए, आपका जो पानी है वो बिल्कुल बनकर तैयार है। तो दो मिनट में आपका पानी बन गया है और आप बस आलू को उबालिए, पताशे में डालिए, हरी चटनी, दही और जो भी आप चीज़ें ऐड करना चाहते हैं वो सभी चीज़ें आप ऐड कर दीजिए और आप इंजॉय कर सकते हैं पानी पूरी को। और इस कोविड सिचुएशन में आप घर पर इस टेस्टी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि आप बाहर जाकर जो है रिस्क बिल्कुल भी मत लीजिएगा। तो आप इस तरीके से आप घर पर ही पानी पूरी का पानी बनाकर तैयार कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने दही इनमें डाल दिया है, आलू डाल दिए हैं और लाल चटनी जो है मैं इसमें डाल देती हूँ इमली की, तो उसकी भी मैं आपके साथ प्रीमिक्स की रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी और पूरी बनाने की रेसिपी भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। यदि आप चाहते हैं तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, अफवाहों से दूर रहिए और वैक्सीनेशन ज़रूर करवाइए और हमारी जो रेसिपीज़ है उन्हें ज़रूर इंजॉय कीजिए अपनी फैमिली के साथ। तो चलिए, वीडियो को पसंद करिए, लाइक कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Stay safe, stay healthy and keep watching.